अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हो Prime Post, मैं तौसीफ़ रथर और इस वक्त मेरे साथ मौजूद है Shabir Lefty, नाम तो सुना होगा और बेहतरीन ऑलराउंडर माने जाते हैं जम्मू कश्मीर के। इन्हीं से आज बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। आज ये मटन प्रीमियर लीग खेलने आए हैं तो पहले खैर मकदम करना चाहेंगे।
हाँ सर, बहुत शुक्रिया आपका।
आज आपने मटन प्रीमियर लीग में मैच खेला तो कैसा ग्राउंड है यहाँ पे और आप काफ़ी सारी लीग्स में पार्ट ले रहे हो तो ये लीग कैसी लगी आपको?
हाँ सर, टू बी ऑनेस्ट मैं एक ही बात कहूँगा कि जो हमारे साउथ का क्रिकेट है, खासकर बिजबिहारा अनंतनाग का क्रिकेट जो है बहुत ऊपर है। तो हम एंजॉय करते हैं जब भी हम यहाँ पे खेलने के लिए आते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे एक कम्पिटिटिव क्रिकेट खेलने को मिलता है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे बहुत अच्छी लीग्स भी ऑर्गेनाइज होती है।
सर, नॉर्थ कश्मीर में आपने बहुत क्रिकेट खेला है और ज़्यादातर मैट विकेट पे क्रिकेट होता है, तो क्या फ़र्क रखती है आपको मैट विकेट और टर्फ विकेट में?
सर सही बात है, डिफरेंस तो बहुत है मैटिंग विकेट और टर्फ विकेट पे। टर्फ विकेट पे आपको क्या मतलब थोड़ा डिफरेंट अप्रोच के साथ खेलना पड़ता है और मैटिंग विकेट पे ये होता है कि मतलब हम ज़्यादा बाउंस मिलती है वहाँ पे, जबकि ये चीज़ मैटिंग टर्फ विकेट पे हमको नहीं मिलती है, जिसकी वजह से फिर दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। क्योंकि एक एबिलिटी हम में आती है ऐसी, हम अडाप्ट ऐसे ही होते हैं जैसे हम मैटिंग विकेट पे खेलते हैं। जब हम बाहर जाते हैं फिर खेलने के लिए तो उससे फिर प्रॉब्लम ही होती है।
सर, डोमेस्टिक सीज़न आने वाला है, नवंबर से डोमेस्टिक सीज़न स्टार्ट होने वाला है, तो आज आप प्रैक्टिस भी माशाल्लाह कर रहे हो क्यों क्योंकि आप सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव रहते हो। क्या कहना चाहते हो प्रैक्टिस को लेके, क्योंकि फिटनेस एक अहम है खिलाड़ी के लिए, क्योंकि अगर किसी को स्टेट को रिप्रेजेंट करना है या हर एक लड़के का सपना होता है कि मैं पहले स्टेट को रिप्रेजेंट करूं या उसके बाद आगे टीम में, इंडिया टीम में जगह बनाऊं।
सर यही है कि आपको फिज़िकली फ़िट रहना पड़ता है, क्योंकि अगर आपको ऊपर वाली क्रिकेट खेलनी पड़ेगी उसके लिए आपको बहुत फिट रहना पड़ेगा। जैसे अगर हम आज की बात करेंगे सर, कभी ऐसा होता है कि बंदा कभी डबल ले ही नहीं पाता है। और जब हमारा जब हम बाहर जाते हैं, हमें पता ही हमारे कश्मीर में चार मौसम होते हैं, तो जब हम बाहर जाते हैं तो वहाँ पे डिफरेंट मौसम मिलता है आपको खेलने के लिए, ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, आपको उस लेवल पे काम करना पड़ेगा खुद के साथ, उस लेवल की फिटनेस रखनी पड़ेगी, तभी जाके आप अच्छा क्रिकेट खेल सकते हो।
स्ट्रगल की बात करें, स्ट्रगल कितनी की आपने क्रिकेट को लेके, क्योंकि आज आप बडिंग क्रिकेटर हो तो स्ट्रगल कितनी की?
सर अभी तो हार्डशिप्स बहुत है, अभी भी बहुत है, क्योंकि जब से फादर की डेथ हो गई है तो शायद मेरी लाइफ अभी बैक फुट पे है। मेरे हिसाब से मैं मतलब ये बहुत सराहना देता हूँ खुद को कि मैं क्रिकेट खेलने के लिए आता हूँ, क्योंकि जब आपके वालिद साहब इस दुनिया से चले जाते हैं तो आप सीधी सीधी सी बात है बैक फुट पे चले जाते हो।
ये भी जानना चाहूँगा कि मैं कि ख़ासकर आपने बाहर भी क्रिकेट खेला है तो आपने बहुत ऐसे खिलाड़ियों से डगआउट भी शेयर किया होगा, एक्सपीरियंस जानना चाहिए।
सर एक्सपीरियंस जब यही होती है, जब आप बड़े प्लेयर के साथ ड्रेसिंग रूम शेयर करते हो तो एक पॉजिटिवनेस आती है, एक चीज़ समझ आती है कि उसने खुद को कैसे प्रिपेयर किया होता है, कितनी हार्डशिप्स उसने देखी होती है अपनी अपने अपने गेम को लेकर। तो यही चीज़ है कि बंदा इंस्पायर होता है उन चीज़ों से, क्योंकि आपको at the end of the day आपको खुद की तरफ देखना पड़ता है और उनकी स्ट्रगल्स की तरफ देखना पड़ता है जो एक बड़े प्लेयर ने की होती है, तभी जाके वो कहते हैं ना कि मतलब वो तभी जाके वो बड़े मुकाम पर होता है।
आपने दो हंड्रेड हंड्रेड कंटिन्यूसली मारी है नॉर्थ कश्मीर में एक और क्रू में शायद एक, तो आ, क्या आपको लगता है कि आगे अगर हम ज़्यादा मैट विकेट पे खेले वो एक नुकसान है खासकर आपके लिए?
सर सही बात है, अगर आप बाहर जा फिर जाओगे मतलब या ट्रायल्स में, क्योंकि आपको यहाँ फिर वो वो बॉलिंग अटैक नहीं मिलती है खेलने को, वहाँ पे क्वालिटी स्पिनर्स होते हैं, क्वालिटी फास्ट बॉलर्स होते हैं, बाहर जाके फिर दिक्कत ही होती है। बस अभी हम सर यही कर रहे हैं कि जो बड़ी बड़ी लीग्स है जहाँ पे अच्छा खासा क्रिकेट खेलने को मिलेगा, मैच प्रैक्टिस भी ज़रूरी है, तो इसलिए हम शायद यहाँ पे खेलने के लिए आते हैं।
एक लड़के के लिए कितना नुकसान है, खासकर जिसको सप, जिसका सपना होता है कि मैं आगे जाऊं, उसके लिए कितना आ, ये नुकसान है मैट विकेट?
सर मैट विकेट तो बहुत ज़्यादा नुकसान है, बट एक चीज़ है यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत कमी है। अगर आप फिर ऐसे मैचेस नहीं खेलोगे तो कहाँ पे खेलोगे फिर सर, ये मसला होता है फिर एक प्लेयर के साथ। आप एक देखो सर, दो चीज़ दो टाइप के प्लेयर्स होते हैं, एक होता है एक होता है मैच प्लेयर, दूसरा होता है सर जो नेट में अच्छा खेलता है। नेट सिचुएशन और मैच सिचुएशन बहुत डिफरेंट है सर, ये दोनों चीज़ें अलग अलग है, तो आपको मैच के लिए प्रिपेयर करना पड़ता है। But due to lack of infrastructure जो हमारे जम्मू कश्मीर में उतना है नहीं, कुछ ही जगहों पर हमें टर्फ विकेट मतलब सर अवेलेबल है, तो उसके उस हिसाब से फिर दिक्कत होती है सर, इसलिए हमें फिर मैचेस खेलने पड़ते हैं।
क्या कहना चाहते हो jkca को, क्योंकि किन किन जगहों पे jkca को काम करना पड़ेगा?
सर एक रिसेंट लास्ट ईयर एक एमओयू साइन हुआ था स्पोर्ट्स काउंसिल और jkca के दरमियान। अगर वो उस चीज़ पे काम करेंगे तो उस चीज़ में यही लिखा गया था कि हर डिस्ट्रिक्ट में आपको टर्फ विकेट प्रोवाइड कराएंगे, जो हमारे जितने भी बडिंग क्रिकेटर्स है या जो आने वाले जनरेशन है उनके लिए काफ़ी अच्छा होगा।